हेलो डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में स्वागत है। आज हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे वेरी इंपॉर्टेंट चीज़, relation between z and one minus z या gamma z and one minus gamma z, ठीक है, जिसको आयलर आयलर रिफ्लेक्शन फार्मूला भी बोलते हैं। इसमें प्रूव करना है, ये हमारा रिलेशन होता है, इसमें gamma z into gamma one minus z equal to pi upon sine pi z. Okay, तो इस चीज़ को हमें बताना है, आप वीडियो के एंड तक बने रहिए और वीडियो को स्किप ना कीजिए, आपको एक एक चीज़ समझ में आएगी। special function का इंपॉर्टेंट पार्ट्स है, ठीक है ना, सिंपल ट्रांसफॉर्मेशन में। तो इसको हम चलिए प्रूव करते हैं। सबसे पहले लिखते हैं tackle taking by the reason, लेते हैं जीरो जो लेस देन है real of z, real number of z is less than one. अब है क्या, by the definition of analytic continuation property लेते हैं। अब देखिए आपने पढ़ा है, अभी पढ़ के आए हो कि जो बीटा फंक्शन की प्रॉपर्टी होती है वो क्या होती है। जैसे हमने देखो बताया था beta m in comma n, क्या होता है इसमें, gamma m plus n upon gamma m into gamma n. अब इसमें अगर इनने क्या किया है कि अब हमें इधर एल एच एस में क्या लेना है, देखो एल एच एस में दिख रहा है गामा जेड, तो देखिए गामा जेड और क्या लिया गामा वन माइनस जेड। तो इधर अगर इनने एक एक चीज देखना बिल्कुल, गामा जेड और गामा वन माइनस जेड, और इसके नीचे अगर हम इस तरीके से लिखें one plus one minus z, sorry z upon one minus z, अगर हम इसको इस तरीके से करते हैं तो कट जाता है, ओनली वन बचता है। तो गामा वन की वैल्यू क्या होती है, वन होती है। तो हमारा सिंपल ऊपर का पोर्शन बचेगा और हमारा वही चीज रहेगा, ठीक है ना। तो हमारा ये क्या बन गया, बीटा एम एन, यही फॉर्मूले से बनेगा जो हमारा ये फॉर्मूला होता है integral zero to one x की power m minus one, one minus x, x की पावर वन माइनस एक्स की power n minus one d x, ठीक है। अब हम इसको आगे बढ़ते हैं, फिर हम इस फॉर्मूले की सहायता से m की जगह z रखना है और n की जगह वन माइनस जेड पुट कर देना है इस चीज में। तो हमने यहाँ पर पुट कर दिया और हमारा ये चीज हो गया है। अब हमने क्या रखा, integral zero to one t की power z minus one, one minus t, one minus z minus one d t. यहाँ से वन से वन कैंसिल हो गया, ओनली माइनस जेड बचा है, ठीक है ना। माइनस जेड है, इसको हमने नीचे ले आया तो क्या बन गया, वन माइनस टी की पावर जेड डी टी, ठीक है। अब क्या है, इंटीग्रल जीरो टू वन, इधर हमारा टी की पावर देखिए क्या है, एक एक चीज समझाना पड़ेगा। जीरो टू वन टी की power z minus one upon t one minus t की पावर z। अब इधर देखो ये चीज लिखा है, तो यहाँ पर हम क्या कर सकते हैं, जीरो टू वन इसको अलग अलग कर सकते हैं, टी इंटू टी की power one upon one minus t की पावर z डी टी। अब हम इसको और क्या लिख सकते हैं, zero to one t upon one minus t, इनकी पावर क्या हो जाएगी z डी टी, और इधर सॉरी इधर टी, इधर टी की पावर माइनस वन, तो ये नीचे ले आएंगे तो क्या हो जाएगा वन अपॉन टी। इसको हमने ऐसा लिख दिया है, ठीक है। अब हम जैसा लिखने पर हमारा ये चीज़ आ गया, इतना समझ में आ गया। अब हमने क्या किया, लेट किया t upon one minus t को क्या कर दिया हमने, वाई पुट कर दिया, इनका डिफरेंशिएशन लिया, डिफरेंशियल लेने के बाद हमारा डी वाई इक्वल टू क्या आया, one upon t minus one का स्क्वायर डी टी, ठीक है। यहाँ पर अगर हम y इक्वल टू पुट करते हैं तो हमारी टी की वैल्यू क्या प्राप्त होती है, y upon one plus y. यहाँ पर लिमिट चेंज हो जाएगी, जब टी बराबर जीरो तो y बराबर जीरो, टी बराबर वन तो y बराबर इनफाइनाइट, ठीक है। अब आगे चलते हैं हम। अब हमने क्या किया, जो हमारा दिया सवाल था उसी में हमने वैल्यू सब्सटीट्यूट कर दी टी की, ठीक है। तो हमारी लिमिट कहाँ से कहाँ तक हो गई थी, जीरो टू इनफाइनाइट। टी की जगह हमने y पुट किया था, ठीक है ना, सॉरी टी अपॉन, तो हमने उसकी जगह हमने y यहाँ पर वैल्यू पुट कर दी है और यहाँ पर one minus t square upon t. अगर अब देखिए यहाँ पर डी वाई वाई के रिस्पेक्ट में है तो हम यहाँ पर टी पर भी वाई बनाना पड़ेगा, तो हमने टी बराबर क्या माना था, y upon y plus one plus y या वाई प्लस वन हमने लिया था ना, तो इसको लिख दिया। अब क्या करने पर इसका जब हम सिंप्लीफिकेशन करेंगे तो हमारा ये चीज़ हमें प्राप्त हो जाएगा, ठीक है ना। तो एक बार इसका एलसीएम आप इतना तो समझते हो, इतना समझदार हो, एलसीएम ले लेना, इसका ये कट जाएगा और इस हमारा कितना बचेगा, y की power z minus one upon one minus one plus y d y, ठीक है ना। अब हम देखते हैं now evaluate integral. अब हमें इसको इंटीग्रल, एक चीज ध्यान, अब बिल्कुल एक चीज दिख रही होगी आपको रेसिड्यू से, तो हम क्या करेंगे, integral zero to infinite y की power z minus one upon one plus y y the complex variable method, ठीक है ना। तो क्या हो जाएगा, कॉन्टूर एनालिटिक कॉन्टूर डब्ल्यू की power z minus one one plus w d z. हमने कॉसी रेसिड्यू थ्योरम लगा दी, क्योंकि यहाँ पर हम इसका डब्ल्यू का पोल निकालेंगे तो डब्ल्यू बराबर माइनस वन, जो हमारी क्या होती है two pi I into residue at the w equal to minus one पर हमें पोल निकालना है इसका। तो two pi I limit w equal to minus one w plus one F W, ठीक है, यहाँ पर कट गया तो हमारा क्या मिल गया, Two pi i minus one की पावर Z माइनस वन तो माइनस वन को क्या लिख सकते हैं? ई की power pi i equal to minus one. तो हमने क्या लिख दिया यहाँ पर? टू पाई आई ई की पावर पाई आई की ई पाई, इसको बोलते हैं exponential e pi i z minus one. इसको हम दे देंगे इक्वेशन नंबर सेकंड। अब हम क्या करेंगे? सर्कल ड्रा करेंगे, क्योंकि जब भी रेसिड्यू की बात आती है तो हमें सर्कल से फाइंड करना होता है। तो हम हमने यहाँ पर एक ग्रेट सर्कल ड्रा किया, एक स्मॉल सर्कल। ग्रेट सर्कल की रेडियस हमारी कैपिटल आर है, स्मॉल की हमारी डेल्टा है, और हमारा क्या है, ये गामा और गामा डैश हमने प्रदर्शित किया गया है, ठीक है ना। तो हमने इसमें छोटा छोटा सा हमने क्या है गैप छोड़ा हुआ है। हमने वही लिखा है कि let radius of circle gamma and radius of circle gamma dash, यानी हमारा जो लार्ज है वो हमारा क्या है गामा, और छोटा है वो क्या है गामा डैश है। इनकी जो त्रिज्याएं दी गई हैं क्रमशः बड़ी की कितनी दी गई है कैपिटल आर, और छोटी की हमने डेल्टा मानी गई है, इसकी मानी है। बी सो that हम क्या करेंगे, अगर इसका हम निकालेंगे mod W equal to delta, तो W बराबर डेल्टा ई की पावर आई थीटा, तो इसका डिफरेंशिएट का क्या, क्या हो जाएगा हमारा ए हो जाएगा डेल्टा ई की पावर आई थीटा का क्या हो आई ई की power i theta d theta. Same हमारा कैपिटल आर का निकाल लेंगे, ये वैल्यू हम कहाँ सब्सटीट्यूट कर देंगे इक्वेशन सेकंड में। अब वो हम किस तरीके से करेंगे, जो हम करेंगे अब देखना। पहले integral zero to two pi, हमें यहां से चलना है और जीरो टू टू पाई पूरी हमारी रेसिड्यू हमें इस तरीके से लेना है, zero to two pi, r to delta, pi to zero pi और डेल्टा टू आर, यानी हमें जीरो से लेके कहां तक चलना है डेल्टा तक। यहां पर जो क्रमशः टू पाई टू पाई और डेल्टा आर हमें जो दी गई है, देखो हम एक मिनट में बताते हैं, क्लियर हो जाता है आपको। देखिए जब हम पूरा अभी हम बड़े सर्कल में लेंगे तो यहाँ से हम पूरा यहाँ आएंगे तो हमारा क्या हो जाएगा टू पाई, तो जीरो टू टू पाई। अगली क्या हो जाएगी, अब हम यहाँ से ऐसा, जब हम यहाँ से जाएंगे ऐसा चलेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा pi two pi to zero. Same उसी तरीके से are to delta और डेल्टा टू are, तो हमने यहाँ पर क्या है वैल्यू हमारी क्या हो जाएंगी सब्सटीट्यूट हो जाएंगी, और हम जोन्स लेम्मा से इसको हम सॉल्व करेंगे तो हमारी क्या हो जाए, तो हमारा यहाँ पर क्या हो जाएगा let delta tends to zero, यहाँ पर r tends to infinite and तो हमारी जे वैल्यू और ए वैल्यू जीरो हो जाएगी, तो यहाँ पर जीरो हो चुकी है हमारी, जीरो प्लस ए बचा है हमारा पोर्शन, यहाँ पर हमने delta equal to zero put किया, r equal to infinite, delta equal to zero, r infinite, ठीक है। यहाँ पर अगर हम अब अगले स्टेप में चलेंगे तो हमारी लिमिट चेंज हो जाएंगी, तो हम चलते हैं।
तो यहाँ पर हमने कैसा किया है, लिमिट्स को चेंज किया प्रगुण की सहायता से, तो इनमें से हमें कॉमन दिखाई देगा, तो हम इनमें से कॉमन ले लेंगे। कॉमन जो हमारा आएगा वो इसके नीचे आ जाएगा और इससे कट जाएगा, तो हमारी ये वैल्यू किसकी बन जाएगी, साइन पाई Z की। और हमें समीकरण तीन से और चार से हम इनको हम क्या है कंपेयरिंग कर देंगे, तो हमें ये चीज़ प्रूव करना थी, जो हमें चीज़ प्रूव करना थी वो हमारी आ गई। I hope कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी और समझ में आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक करो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करो। धन्यवाद।